आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, जब सिंगल पेरेंट द्वारा संतति का गठन किया जाता है तो इसे कहा जाता है। तो दोस्तों, हमें बताना है कि जब सिंगल पेरेंट द्वारा संतति का गठन यानी कि संतति की उत्पत्ति होती है तो उसे क्या कहा जाता है? हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें पहला दिया गया है लैंगिक जनन, दूसरा है अलैंगिक जनन, तीसरा है ए तथा बी दोनों, और चौथा और आखिरी विकल्प दिया गया है आंतरिक निषेचन। तो दोस्तों, जब एक ही जनक के द्वारा, ठीक है, एक ही जनक यानी कि सिंगल पेरेंट, ठीक है, एक ही जनक से क्या होती है, नई संतति उत्पन्न होती है, ठीक है, तो इसे अलैंगिक जनन कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, अलैंगिक जनन कहा जाता है। और अलैंगिक जनन में युग्मक के बिना ही, ठीक है, क्या होती है, संतति उत्पन्न होती है, ठीक है, इसलिए इसे अलैंगिक जनन कहा जाता है। तो दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर पहले विकल्प की, तो दोस्तों जो लैंगिक जनन होता है उसमें दो जनकों की आवश्यकता होती है, यानी कि डबल पेरेंट, ठीक है, माता और पिता दोनों, और इसमें जो नर युग्मक, नर व मादा युग्मक होते हैं, ठीक है, उनमें संलयन की क्रिया होती है और निषेचन के फलस्वरूप क्या बनता है, जायगोट बनता है और फिर नई संतति बनती है। अलैंगिक जनन जो होता है इसमें एक जनक की आवश्यकता होती है, ठीक है, और इससे नई संतति उत्पन्न होती है या नई संतति का गठन होता है। तीसरा हमें दिया गया है ए तथा बी दोनों, तो दोस्तों ए जो है यह लैंगिक जनन दिया गया है और दूसरा जो है बी दिया गया है अलैंगिक जनन। तो दोस्तों ए हमारे प्रश्न का उत्तर नहीं है, जबकि बी हमारे प्रश्न का उत्तर है, तो दोस्तों यह विकल्प भी हमारा गलत हो जाएगा। तीसरा है आंतरिक निषेचन। तो दोस्तों जो शरीर के अंदर, ठीक है, क्या होता है, शरीर के अंदर या जनन तंत्र के अंदर जो निषेचन होता है उसे आंतरिक निषेचन कहा जाता है। और जब सिंगल पेरेंट द्वारा संतति का गठन किया जाता है तो उसमें निषेचन नहीं होता है। तो दोस्तों हमारे प्रश्न का उत्तर होगा कि जब सिंगल पेरेंट द्वारा संतति का गठन किया जाता है तो इसे अलैंगिक जनन कहा जाता है। अतः दूसरा विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।